दोस्तों आज की वीडियो में डिस्कस करूंगी बायर के Egnitus के बारे में। ये इस टाइप का आता है, न्यू प्रोडक्ट है, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर ये होता है। तो कौन कौन सी फसलों में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और कौन सी स्टेज में आपको यूज करना चाहिए, कौन सी स्टेज में यूज नहीं करना चाहिए, परफेक्ट डोज क्या है, प्राइस क्या है, उसके साथ ही इसका कॉम्बिनेशन क्या है, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में कवर करूंगी, तो लास्ट तक जरूर बने रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनीता सिंह, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट आप तक फटाफट पहुंचते रहें। दोस्तों ये बायर का जो Egnitus है ये प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर होता है और इसके टेक्निकल कंटेंट की बात की जाए तो इसमें आता है Cyclanilide दो पॉइंट वन जीरो परसेंट और Mapiquat chloride आता है आठ पॉइंट चालीस percent. Mepiquat chloride same Gharda company के चमत्कार में भी आता है, उसमें भी टेक्निकल कंटेंट सेम है, लेकिन इसमें एक एक्स्ट्रा होने की वजह से ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो उसकी जगह आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो रिजल्ट इसका ज़्यादा देखने को मिलेगा। दोस्तों प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर को या फिर बायर के Egnitus को कब इस्तेमाल करना है, तो ये सबसे इम्पोर्टेंट है कि जब फसल की बढ़वार बहुत ज़्यादा हो रही होती है, यानी कि फसल की पूरी एनर्जी बढ़वार में लग रही होती है, ब्रांच ज़्यादा निकल रही है या हाइट बहुत ज़्यादा जा रही है, लेकिन फ्लावर्स फसल में नहीं आ रहे। और ये स्पेशली अभी जैसे कपास की फसल में ये समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है, उसके साथ ही टमाटर में भी ग्रोथ ज़्यादा हो जाती है लेकिन फ्लावर्स कम आते हैं, और फ्लावर अगर कुछ आते भी हैं तो ड्रॉपिंग की समस्या आती है, यानी इंटरनोड की हाइट ज़्यादा जाती है, यानी कि फसलों में शॉर्ट इंटरनोड के लिए इसको यूज करना चाहिए बायर के Egnitus को, प्लांट की एनर्जी डाइवर्ट करने के लिए। हाइट बढ़ाने के बजाय फ्लावर्स ज़्यादा आएंगे, फल फूल ज़्यादा आएंगे और ड्रॉपिंग की समस्या नहीं आती है, इसलिए इसको यूज करना चाहिए। बात करें कि कौन कौन सी फसलों में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, तो सबसे बेस्ट है इस टाइम के लिए कपास की फसल के लिए। कपास में अगर हाइट बहुत ज़्यादा जा रही है तो आपको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। उसके साथ ही टमाटर की फसल में भी ये समस्या देखने को मिलती है, अगर हाइट टमाटर में भी ज़्यादा जा रही है और फ्लावर्स कम आ रहे हैं या ड्रॉपिंग की समस्या है तो इसको इस्तेमाल करें। उसके साथ साथ कंद वर्गीय फसलों में भी अगर पत्ते ज़्यादा ग्रोथ हो रही है, यानी कि कंद वर्गीय फसलों में कंद की साइज नहीं बन रही है या कंद की साइज बनते समय आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो कंद की साइज बहुत अच्छी बनती है। बाकी आप किसी भी फसल में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, प्लांट्स में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे अभी अनार के प्लांट्स में अगर फ्लावर की समस्या आ रही है, फ्लावर्स कम आ रहे हैं, तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। प्राइस की बात की जाए तो सौ एम एल की बोतल पे प्राइस है पाँच सौ पच्चीस रुपये और लगभग पाँच सौ के समथिंग ये मार्केट में अवेलेबल हो जाता है।
और बायर के Egnitus की परफेक्ट डोज की बात की जाए तो दोस्तों अगर आप टैंक से स्प्रे करते हैं, छोटा जो पंप आता है पंद्रह से बीस लीटर का, तो उसमें छह से सात एम एल आप इसको यूज करेंगे, अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके साथ ही सौ लीटर पानी में चालीस एम एल आप डाल करके मिक्स कर सकते हैं। एक एकड़ के लिए दो सौ लीटर पानी में अस्सी एम एल को आपको मिक्स करना है और स्प्रे करना है। ये सौ एम एल की बोतल है, इसको कम से कम ढाई सौ लीटर पानी में आपको मिक्स करना है और स्प्रे करना है। कॉम्बिनेशन की बात की जाए तो नॉर्मली जो फंगिसाइड इंसेक्टिसाइड हैं उनके साथ में आप मिक्स करके स्प्रे कर सकते हैं। और किस तरीके से आपको घोल तैयार करना चाहिए, कौन सी फसल में आपकी समस्या है कि फ्लावर्स कम आ रहे हैं और ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो रही है, तो मुझे comment करके ज़रूर बताएं। जब भी हम इसको यूज करेंगे लाइव में आपके लिए वीडियो ज़रूर बनाने की कोशिश करूँगी, किस तरीके से घोल तैयार करते हैं और किस तरीके से इसका कॉम्बिनेशन तैयार करते हैं। और भी कोई क्वेरी है comment बॉक्स में आप मुझसे सवाल पूछ सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।